UP Board Class 11 में पढ़ने वाले सभी स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Pal My Knowledge to You में। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें, साथ ही नए वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए इस बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। तो इस वीडियो में आप देख रहे हैं हिंदी संस्कृत खंड की संस्कृत दिग्दर्शिका का सातवां पाठ Vishwavandyah Kavayah के दूसरे पार्ट को। पहले पार्ट में हमने वाल्मीकि जी के बारे में बताया था। इस भाग में हम व्यासः अर्थात व्यासदेव जी के बारे में बताएंगे। सो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, वीडियो को आप एंड तक जरूर देखें। श्रवणांजलिपुटपेयं विरचितवान् भारताख्यामृतं यः तमहमरागम कृष्णं कृष्णद्वैपायनं वंदे नमः सर्वविदे तस्मै व्यासाय कविवेधसे। चक्रे पुण्यं सरस्वत्या यो वर्षमिव भारतम्। नमस्तु ते व्यास विशाल बुद्धे फुल्लारविन्दायत पत्रनेत्र। येन त्वया भारततैलपूर्णः प्रज्वालितो ज्ञानमयः प्रदीपः। श्रवणांजलिपुटपेयम, इसका संधि विच्छेद देखिए। श्रवण प्लस अंजलि पुटम, अंजलि पुटम प्लस पेयम, ठीक है। श्रवण अर्थात कान रूपी और अंजलि पुटम अर्थात दोनों हाथों को मिलाकर बड़े दाने के आकार का रूप देना जिसमें जल आदि पीते हैं। पेयम अर्थात पीने योग्य। विरचितवान अर्थात रचा, रचना की। भारताख्यम अमृतम, भारत प्लस आख्यम प्लस अमृतम, तो भारत अर्थात महाभारत और आख्यम अर्थात नामक और अमृतम अर्थात अमृत। यह अर्थात जो या जिन्होंने, तम अहम रागम कृष्णम, तो देखिए तम अर्थात राग या आसक्ति, अहम अर्थात मैं, अरागम अर्थात राग या आसक्ति, ठीक है। तो मैं उन कृष्ण द्वैपायन अर्थात व्यासदेव की वंदे अर्थात वंदना करता हूँ। यह अर्थात जिन्होंने या जो, राग अर्थात द्वेष, तम अर्थात पाप से रहित हैं, तथा जिन्होंने श्रवण अर्थात कान रूपी अंजलि द्वारा पिए जाने योग्य महाभारत आख्यम अर्थात महाभारत नाम नामक अमृत की रचना की है। नमः सर्वविदे तस्मै व्यासाय कविवेधसे चक्रे पुण्यम सरस्वत्वा यो सर्वमिदा भारतम। सर्वविदे अर्थात सर्वविद अर्थात सब कुछ जानने वाले को, ठीक है, सर्वविदम अर्थात सब कुछ जानने वाले को, तस्मै अर्थात उनके लिए, व्यासाय अर्थात व्यास के लिए, कवि वेधसे अर्थात कवि रूपी ब्रह्मा को। देखिए वेधस अर्थात ब्रह्मा होता है और कवि अर्थात कवि रूपी, तो कवि रूपी ब्रह्मा को सरस्वत्वा, सरस्वत्वा अर्थात वाणी द्वारा, सरस्वती नदी द्वारा या सरस्वती नदी का वेदों में बहुत पुण्यमयी मानी गई है, ठीक है। यह अर्थात जो, ठीक है, वर्षमिव, वर्षम प्लस इव अर्थात वर्षम क्या, भारतवर्ष, और इव अर्थात के समान, तो भारतवर्ष के समान भारतम अर्थात महाभारत को। तो शुरू करते हैं अनुवाद को। तो मैं उन सर्वविद अर्थात सर्वज्ञ कवि अर्थात सब कुछ जानने वाले कवि ब्रह्मा श्री व्यास जी को नमः अर्थात नमस्कार करता हूँ, नमन करता हूँ, जिन्होंने यह अर्थात जिन्होंने अपनी वाणी से पुण्यम अर्थात पुण्य, पुण्यतम भारतम अर्थात महाभारत की रचना की है। जिस प्रकार ब्रह्मा ने सरस्वती नदी द्वारा भारत को पुण्य भूमि बना दिया है। नमस्तुते व्यास विशाल बुद्धे फुल्लारविंदायत पत्र नेत्र येन त्वया भारत तैलपूर्णः प्रज्वालितो ज्ञानमयः प्रदीपः। नमस्तु ते अर्थात नमस्कार है, ते अर्थात जिनके व्यास विशाल बुद्धि अर्थात विशाल बुद्धि वाले व्यासदेव, फुल्लारविंदायत पत्र नेत्र, फुल्लार अर्थात फुल, फुल अर्थात खिले हुए, अरविंद अर्थात कमल, कमल की आयत अर्थात चौड़ी, और पत्र नेत्र अर्थात पंखुड़ी, जेन अर्थात जिनके द्वारा, त्वया अर्थात अपने, महाभारत, इसमें भारत अर्थात महाभारत तैल पूर्ण अर्थात तेल रूपी या महाभारत रूपी तेल से पूर्ण, प्रज्वालितो अर्थात जला दिया है, ज्ञानमय प्रदीपः अर्थात ज्ञानमय दीपक या प्रदीप। अब देखते हैं इसकी व्याख्या को। तो खिले हुए अरविंद अर्थात कमल की चौड़ी पंखुड़ियों के सदृश विशाल नेत्र अर्थात नेत्र वाले, विशाल बुद्धि वाले हे व्यासदेव नमस्तुते अर्थात आपको नमस्कार है। जेना त्वया अर्थात जिन आपने महाभारत रूपी तेल से पूर्ण ज्ञान में दीपक प्रज्वालितो अर्थात जलाया है। ठीक है, समझ में आया आपको? तो ये थे व्यासदेव जी के श्लोक। होप आपको ये पार्ट समझ में आया होगा। अगर समझ में नहीं आया तो वीडियो में आप कमेंट कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में जाकर। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करने से मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। Thank you.